इस वीडियो क्लास में हम बात करने वाले हैं Notepad के बारे में। Notepad विंडो एसेसरीज के अंदर आने वाला एक छोटा सा सॉफ्टवेयर है जिसके द्वारा आप टेक्स्ट को स्टोर कर सकते हैं। चलिए Notepad को स्टार्ट करते हैं। Notepad को स्टार्ट करने के लिए स्टार्ट बटन पे आपको क्लिक करना है और टाइप करना है Notepad, N O T E P A D, और ये आपके सामने आ जाएगा। इस पे आपको क्लिक करना है और Notepad खुल के आपके पास आ जाएगा। जब Notepad खुल के आपके पास आएगा तो हो सकता है कि वो रीस्टोर मोड में हो, अर्थात फुल स्क्रीन ना हो। और अगर आप उसे फुल स्क्रीन करना चाहते हैं तो यहाँ राइट साइड टॉप कॉर्नर में आपको मैक्सिमाइज का एक बटन मिल जाएगा। इस पे क्लिक करना है और Notepad फुल स्क्रीन हो जाएगा। अगर वापस कभी छोटा करना रहे तो उसी मैक्सिमाइज बटन पे क्लिक करें जो कि अब रीस्टोर बन चुका होगा और आपका विंडो रीस्टोर हो जाएगा। जब आप अपने Notepad के विंडो को रिस्टोर कर लेते हैं तो उसके टाइटल बार में, टाइटल बार कौन सा होता है, ये ऊपर जिसमें नाम लिखा होता है और ये कंट्रोल बटन्स होते हैं, इसे टाइटल बार कहते हैं। इसमें किसी खाली जगह पे माउस को रखें, लेफ्ट बटन को दबाएं और दबाए रखें, अर्थात क्लिक एंड होल्ड करें और जहां चाहें आप इसे मूव कर सकते हैं। आप चाहें तो इसके विंडो को रिसाइज भी कर सकते हैं। रिसाइज करने के लिए इसके बॉर्डर पे जाएं, किसी जगह पे भी जा सकते हैं, left side, right side, bottom कहीं भी जाएं तो आपको ये डबल हेड एरो मिलेगा। उस समय आप माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करें, होल्ड करें और मूव करें तो आप देखेंगे कि Notepad का विंडो रिसाइज हो जा रहा है। अगर आपको एक और विंडो ओपन करनी है तो फाइल में जाएं और न्यू विंडो पे क्लिक करें तो एक और Notepad का विंडो ओपन हो जाएगा। अगर एक साथ दो ऐसे डॉक्यूमेंट और देखने की जरूरत पड़े तब ये टेक्निक काम करता है। चलिए हमने Notepad को ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद हमने उसे मैक्सिमाइज भी कर लिया और रिस्टोर भी कर लिया। लास्ट में यहाँ पे एक क्लोज बटन मिलता है जिस पे क्लिक करके आप इस विंडो को क्लोज कर सकते हैं, अर्थात Notepad के एप्लीकेशन को बंद कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने क्लिक किया और ये बंद हो गया। चलिए फिर से ओपन करते हैं। तो स्टार्ट पे जाना है, लिखना है Notepad और क्लिक करना है और Notepad खुल के आपके पास आ जाएगा। अब चलिए इस पे थोड़ा काम कर लिया जाए तो हम इसमें कुछ लिख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल ऐसा हमने लिखा कि this is Notepad application window. अब यहाँ आप देख सकते हैं कि टी जो है वो कैपिटल होना चाहिए था, लेकिन हमने स्मॉल टाइप कर दिया है गलती से। तो अगर मुझे सुधारना है तो सिंपल यहाँ पे आके क्लिक करना है और इसे बैक स्पेस से मिटा देना है और शिफ्ट के साथ टी टाइप करना है तो कैपिटल हो जाएगा। इस तरह Notepad का एन अगर मुझे कैपिटल करना है तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, बैक स्पेस लूंगा और शिफ्ट के साथ एन दबाऊंगा, ये Notepad इस तरह से चेंज हो जाएगा। तो अगर आपको सुधारना रहे तो कुछ इस तरह से सुधार सकते हैं।
अब अगर आपको ये जो टेक्स्ट है, जो लिखावट है, ये अगर छोटे लग रहे हों तो आप इनके साइज को बढ़ा सकते हैं, इनके लिखावट के स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको फॉर्मेट में जाना है। फॉर्मेट में यहाँ पे फॉन्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, जिसमें आपको तीन चीजें मिलेंगी। पहला मिलेगा फॉन्ट का स्टाइल, अर्थात किस तरह से लिखा जाए। दूसरा स्टाइल जो है वो ये बताता है कि रेगुलर है, इटैलिक है, बोल्ड वगैरह, और यहाँ से आप साइज ले सकते हैं। पहले वाले को फॉन्ट फेस के नाम से जाना जाता है, दूसरे को फॉन्ट स्टाइल के नाम से और तीसरे को फॉन्ट साइज के नाम से। तो जैसे यहाँ पे जो लिखावट है इसे हम कुछ इस तरह का लेना चाहते हैं तो वो हम यहाँ से ले सकते हैं। जैसे ये रनिंग चाहिए तो मैंने इस पे क्लिक किया। किस तरह का होगा, रेगुलर होगा या बोल्ड होगा, वो हम यहाँ से चुन सकते हैं। कितना बड़ा होगा वो हम यहाँ से चुन सकते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पे 72 मैक्सिमम है, अगर 72 से ज़्यादा लेना हो तो सिंपल आप यहाँ क्लिक करें और जैसे मैं 74 लेना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पे 4 टाइप कर दिया और ओके पे क्लिक कर दिया। तो ये देखिए पूरा का पूरा टेक्स्ट जो है वो बड़ा हो गया, उसका फेस अर्थात लिखने का स्टाइल जो है वो भी बदल चुका है। और ये नॉर्मल नहीं है, ये बोल्ड है अर्थात मोटा है। अगर हम बोल्ड हटा दें तो क्या होगा, तो फॉर्मेट में जाएंगे, फॉन्ट में जाएंगे और इसे रेगुलर कर देंगे और ओके करेंगे। ये देखिए थोड़ा सा पतला नजर आने लगा। लिखावट भी काफी बड़ा हो चुका है, तो थोड़ा साइज हम लोग कम कर सकते हैं। तो फॉन्ट में जाएंगे और साइज को यहाँ से थोड़ा कम कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल 48 लेना चाहते हैं, ओके पे हमने क्लिक किया और ये देखिए एक विंडो के अंदर आ गया। अब अगर आप ऐसा चाहते हैं कि ये एक ही लाइन में लिखा रहे क्योंकि आपने एंटर नहीं लिया था, तो आपको फॉर्मेट में वर्ड रैप का एक ऑप्शन मिलेगा। अगर ये इनेबल है अर्थात टिक किया हुआ है, तब ऐसा होगा कि जितना विंडो आप छोटा करेंगे लिखावट ऑटोमेटिक नीचे आते रहेगा। लेकिन इसे अगर आप अनटिक कर देते हैं तो ये एक लाइन में पूरा का पूरा लिखेगा। और जब ये एक लाइन में लिखेगा तो यहाँ पे आपका स्क्रॉल बार जो है हॉरिजेंटल का वो भी इनेबल हो जाएगा, अर्थात नजर आने लगेगा, जिसके मदद से आप छिपे हुए टेक्स्ट को इस तरह से क्लिक करके देख सकते हैं, या तो सीधा इस स्लाइडर को पकड़ के आप इस तरह से स्लाइड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जो कुछ भी लिखा रहे वो कभी भी छिपे नहीं, विंडो के अंदर ही आ जाए, तो फॉर्मेट में जाएं और वर्ड रैप को टिक कर दें। इससे ये इसी के अंदर आएगा और हॉरिजेंटल स्क्रॉल बार हाइड हो जाएगा। लेकिन अगर इससे ज्यादा अगर लिखा हुआ हो, जैसे कि मैं यहाँ कुछ एक्स्ट्रा लिख लिया हूं, तो आप देख सकते हैं कि वर्टिकल स्क्रॉल बार इनेबल हो चुका है और काफी ज्यादा लिखे जा चुके हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो लाइन 5 कॉलम 1 पे हैं हम, और अगर इसे अगर हम स्क्रॉल करें तो आप देख सकते हैं कि कितना कुछ अभी हमने यहाँ पे लिखा है।
ये सब दिखाने के लिए मैंने लिखा कि किस तरह से आपके स्क्रॉल बार इनेबल या डिसेबल होते हैं। अगर हम फॉर्मेट में चलें, वर्ड रैप को डिसेबल कर दें तो आप देख सकते हैं कि चार ही लाइनें हैं हमारे पास, लेकिन ये चार लाइनें काफ़ी लंबी लंबी लिखी हुई हैं। ये देखिए काफ़ी लंबी लाइनें लिखी हुई हैं, इसीलिए ये पूरा नज़र नहीं आ रहा है। और अगर हम वर्ड रैप लेते हैं तो ये काफ़ी बड़ा है, इसलिए नीचे आ जाता है। अगर हम इसे फुल स्क्रीन कर दें तो भी आप देखेंगे कि मुझे स्क्रॉल करना पड़ रहा है, इतना ज़्यादा इसमें कंटेंट लिखा हुआ है। तो Notepad को आपने ओपन करना सीख लिया, Notepad में आपने टाइप करना सीख लिया, अगर किसी तरह की गलती हो तो सुधारना भी सीख लिया, साथ ही आपने फॉन्ट के बारे में भी समझ लिया और वर्ड रैप के बारे में भी समझ लिया। अब आते हैं व्यू मेन्यू में। तो व्यू मेन्यू में आपको जूम का ऑप्शन मिलता है और स्टेटस बार मिलता है। स्टेटस बार आपको नीचे नजर आता है, जहां पे स्क्रॉल बार होता है जस्ट उसके नीचे। यहां से आप ये देख सकते हैं कि आप कितने लाइन कितने कॉलम में हैं। अगर आप इसे हाइड करना चाहते हैं तो बस इस पे आके एक बार क्लिक कर देना है और स्टेटस बार आप देख सकते हैं अब यहाँ से गायब हो चुका है। हम इसे वापस ले आते हैं, व्यू में चलते हैं। अगर जूम की बात करें तो जूम इन करने से ये बड़ा होता जाएगा और अगर जूम आउट करेंगे तो ये छोटा होते जाएगा। और अगर आपको लगे कि 100% इसका कितना साइज का होगा तो वो आप यहाँ पे जूम में जाके रीस्टोर डिफ़ॉल्ट जूम को क्लिक करके ले सकते हैं। ये देखिए रीस्टोर डिफ़ॉल्ट हो गया, मतलब यही इसका ओरिजिनल साइज होता है। तो आपने व्यू मेन्यू के बारे में भी समझ लिया और फॉर्मेट के बारे में भी समझ लिया। अब चलते हैं File menu में। तो File menu में आपको न्यू का ऑप्शन मिलता है, new window, open, save, save as, print setup, print और एग्जिट। पहले सेव के बारे में समझ लेते हैं, क्योंकि हमने न्यू लिया था शुरू में और उसमें हम काफ़ी काम कर चुके हैं और इसे हम सुरक्षित रखना चाहते हैं तो सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करते ही Save As का डायलॉग बॉक्स खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको लोकेशन चूज करना रहता है कि कहाँ आप अपने फाइल को सेव करना चाहते हैं और File नेम जो यहाँ पे नजर आ रहा है इस टेक्स्ट बॉक्स में आपको नाम लिखना रहता है फाइल का। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई फाइल और सेव बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही सेव बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि ऊपर टाइटल बार में आपके फाइल का नाम नजर आने लगा, अर्थात ये फाइल सेव हो चुका है। अब इसे अगर हम क्लोज कर दें और अगर उस लोकेशन पे पहुंचे जहां हमने फाइल को सेव किया है तो आप देखेंगे कि वहां पे एक फाइल आपको नजर आएगा। इसे आप डबल क्लिक करके कभी भी ओपन कर सकते हैं, या तो फिर आप अगर Notepad के थ्रू चाहते हैं तो स्टार्ट में जाएं, Notepad लिखें, इसके बाद File में जाएं, ओपन में क्लिक करें। ओपन में क्लिक करने के बाद लोकेशन को चुनें, वहां पे आपका फाइल नजर आएगा, उस पर क्लिक करें और ओपन पे क्लिक कर दें तो वो फाइल ओपन हो जाएगा। अगर आपको नया कभी लेना रहे विंडो तो न्यू पे क्लिक कर दें तो एक नया विंडो आपके पास आ जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये विंडो भी रहे और एक और नया विंडो आए तो आप न्यू के जगह पे न्यू विंडो पे क्लिक करें तो दो विंडो ऐसे हो जाएंगे।
नेक्स्ट ऑप्शन है Save As का, लेकिन पहले हम ओपन पे जाते हैं और इस फाइल को ओपन कर लेते हैं। अब अगर आप किसी फाइल पे काम कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि उसका ओरिजिनल फाइल जैसा है वैसे ही रह जाए और उसका एक डुप्लीकेट फाइल बन जाए, तो फाइल में आप Save As ऑप्शन का इस्तेमाल ले सकते हैं। तो Save As पे क्लिक कीजिए, सेम टू सेम जो सेव का डायलॉग बॉक्स था वही आएगा और सारी चीज़ें वही रहेगी। लोकेशन चुने, बस यहाँ फाइल नेम में आपको कोई दूसरा नाम डाल देना है। जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ टू, माई फाइल टू और सेव पे क्लिक कर देता हूँ और इसे बंद कर देता हूँ। चूंकि मैंने डेस्कटॉप पे सेव किया था तो आप फाइलें यहाँ पे देख सकते हैं। ये देखिए दो फाइलें नजर आ रही हैं, ये पहले वाली है और ये अभी हमने Save As के द्वारा बनाया है और दोनों में सेम कंटेंट है। ये देखिए, ये आपका हो गया फाइल पहला वाला माई फाइल और ये है दूसरा वाला माई फाइल टू। दोनों में सेम कंटेंट था क्योंकि हमने Save As का इस्तेमाल किया था। नेक्स्ट में आते हैं तो मिलता है पेज सेटअप। पेज सेटअप के द्वारा आप अपने फाइलों को सेट कर सकते हैं कि वो कितने बड़े पेज में कितने मार्जिन के साथ प्रिंट हो। तो यहाँ पेज सेटअप पे जाना है, साइज में आपको पेज का साइज चुनना है, जितना बड़ा आप साइज पे प्रिंट लेना चाहते हैं, जैसे ए फोर पे चाहते हैं तो ए फोर। ओरिएंटेशन कैसा रहेगा, मतलब ऊंचाई में पेज रहेगा कि चौड़ाई में रहेगा, वो आप यहाँ से ले लें। मार्जिन कितना एम एम रखना चाहते हैं वो आप यहाँ से सेट कर लें, जैसे 25 एम एम रखा हुआ है। अगर हेडर फुटर मतलब ऊपर और नीचे कुछ स्पेशल आप छपवाना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे टाइप कर दें। उसके बाद ओके पे क्लिक कर दें तो आपका पेज सेटअप हो जाएगा। अब अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंटर को कनेक्ट करें कंप्यूटर के साथ, उसमें पेज लगाएं, फाइल में जाएं, प्रिंट पे क्लिक करें और उसके बाद यहाँ से उस प्रिंटर को चुन लें जिसके द्वारा प्रिंट करना चाहते हैं और प्रिंट पे क्लिक कर दें। हो सकता है आपके पास एक ही प्रिंटर इंस्टॉल हो तो इतना ज़्यादा नज़र नहीं आएगा, और अगर बहुत सारे प्रिंटर हैं तो आपको आपका प्रिंटर चुनना होगा उनमें से। फिर प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो वो प्रिंट कर देगा। नेक्स्ट में चलते हैं तो मिलता है एग्जिट। ये वही है जो क्लोज बटन है, अगर इस पे हम क्लिक करें तो ये विंडो बंद हो जाएगा। चलिए वापस हम Notepad को ओपन करते हैं। हमने टाइप किया Notepad, क्लिक किया और ये Notepad ओपन हो गया। फिर इसमें हम अपने पुराने फाइल को ले लेते हैं। तो फाइल में गए, ओपन पे हम क्लिक किए, लोकेशन हमने चुना, अपने फाइल के नाम को क्लिक किया और ओपन पे क्लिक किया, हमारा फाइल खुल के हमारे पास आ गया। अब आते हैं इसके नेक्स्ट मेन्यू में जो कि है एडिट। एडिट मेन्यू में बहुत सारे ऑप्शन हैं, एक एक करके सारी चीजों को हम लोग देखेंगे और सीखेंगे। यहाँ पहला होता है अंडू। अंडू का मतलब होता है अगर कोई काम आप कर बैठे हो तो उसे कैंसिल कर दें। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया और इसे मिटा दिया। अब ये गलती से मिट गया और मैं चाहता हूँ कि जैसा था वैसा हो जाए, तो एडिट में जाएंगे और यहाँ देखिए अंडू अब एक्टिव हो चुका है, जिसका शॉर्टकट कंट्रोल जेड होता है। इस पे एक बार अगर हम क्लिक करें तो अंडू हो जाएगा और जो काम मैंने गलती से कर लिया था वो कैंसिल हो जाएगा और वापस जो था वो मुझे मिल जाएगा लिखा हुआ जो मिट चुका था। ठीक, तो फाइल में अंडू का मतलब आपने समझ लिया। नेक्स्ट आते हैं तो क्लिपबोर्ड ऑप्शन मिल जाते हैं जिनमें कट, कॉपी, पेस्ट और डिलीट मिलता है। डिलीट जो है वो सिलेक्ट करके मिटाने के लिए है, लेकिन उससे पहले ये देखते हैं कि सिलेक्शन का मतलब क्या होता है। तो सिलेक्शन का मतलब होता है माउस को कहीं पे क्लिक करें, होल्ड करें और ऐसा ड्रैग करें तो आप देखेंगे ऐसा एक रिवर्स कलर आपको नजर आएगा, मतलब जो कुछ भी लिखा हुआ है वो कलर के बैक में जाएगा। इसी को कहा जाता है सिलेक्शन। इससे कंप्यूटर समझ जाता है कि कितने पे काम करना है। जैसे मैंने इसे सिलेक्ट किया और एडिट में जाकर अगर हम डिलीट कर दें तो उतना एरिया डिलीट हो जाएगा जितने को मैंने सिलेक्ट किया था। खैर कोई बात नहीं, वापस ला सकते हैं, अंडू करें वो वापस आ जाएगा। हम्म, तो सिलेक्शन का मतलब आपने समझ लिया कि सिलेक्शन का मतलब होता है किसी भी टेक्स्ट के ऊपर माउस को क्लिक करें, होल्ड करें, ड्रैग करें, वो सिलेक्ट हो जाएगा। हाँ, जब तक आप होल्ड किए हुए हैं तब तक आप सिलेक्शन को कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही आप माउस के बटन को छोड़ देंगे तो सिलेक्शन वहां पे रह जाएगा। बाकी आगे अगर फिर से क्लिक करते हैं तो पुराना सिलेक्शन मिट जाएगा और नया सिलेक्शन बनने लगेगा। आपको सिलेक्शन कभी भी हटाना रहे तो सिंपल कहीं भी क्लिक कर दें, सिलेक्शन हट जाएगा। ये काम आप कीबोर्ड से भी इजीली कर सकते हैं। कीबोर्ड से करने के लिए जहां से आप सिलेक्शन स्टार्ट करना चाहते हैं वहां पे क्लिक करें। इसके बाद कीबोर्ड से शिफ्ट की को प्रेस करें और होल्ड करें और जिधर सिलेक्शन चाहते हैं उस डायरेक्शन के एरो की को कीबोर्ड से प्रेस करें। जैसे हम इधर राइट साइड चाहते हैं, देखिए राइट साइड का एरो हम दबा रहे हैं, एक एक बार दबाएंगे तो ऐसा एक एक सिलेक्शन होगा। और अगर हम दबा के रखे रहे, मतलब प्रेस एंड होल्ड कर दें, तो ये देखिए सिलेक्शन काफी तेजी से भागेगा। अगर हम इसके अपोजिट वाले की को दबाएं, मतलब लेफ्ट साइड का, तो ये देखिए सिलेक्शन घटता जाएगा। और अगर हम अप करें तो ऊपर का सिलेक्शन बढ़ेगा और डाउन करेंगे तो नीचे का सिलेक्शन बढ़ेगा। सिलेक्शन हटाना हो तो सिंपल शिफ्ट बटन को छोड़ दें और कोई भी एरो की प्रेस कर दें तो सिलेक्शन हट जाएगा। आप कभी भी ऊपर नीचे होने के लिए स्क्रॉल बार का इस्तेमाल कर सकते हैं और शुरू में या आखिर में पहुंच सकते हैं। अब बात करते हैं कट, कॉपी और पेस्ट की। कट का मतलब होता है किसी टेक्स्ट को अपने जगह से मूव कर देना किसी दूसरे जगह में। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे जो लिखा हुआ है this is notepad application window, हम चाहते हैं कि ये शुरू में ना रहे, ये एकदम डॉक्यूमेंट के आखिर में, मतलब यहाँ आ जाए। तो हमें क्या करना होगा, इसे सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट हमने कर लिया, एडिट में जाएंगे, कट पे क्लिक करेंगे, ये यहाँ से गायब हो जाएगा। अब हमें वहां पहुंचना है जहां हम इसका पेस्ट चाहते हैं। पहुंचने के बाद हमें कर्सर को वहां लाना होगा, तभी पेस्ट होगा, नहीं तो पेस्ट नहीं होगा। तो प्लस साइन के बाद हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और एंटर प्रेस कर देते हैं, क्योंकि हम इस लाइन में नहीं चाहते, हम नई लाइन में चाहते थे। हमने एंटर प्रेस किया, अब ये कर्सर मेरा यहाँ दिख रहा है। अब अगर हम पेस्ट करेंगे तो यहीं पेस्ट होगा, क्योंकि कर्सर जहां होता है पेस्ट वहीं होता है। तो एडिट में जाएंगे और पेस्ट देखिए यहाँ पे एक्टिव है, बाकी सब डीएक्टिवेट हैं। तो पेस्ट पे हमने क्लिक किया और ये देखिए ये लाइन पूरा का पूरा जो कि शुरू में था यहाँ आ चुका है।
अगर हम यहाँ के बजाय कहीं और ले जाना चाहते हैं तो वो भी कर सकते थे। एडिट में जाएंगे, कट किया हमने। अब मान लीजिए हमने यहाँ बीच में क्लिक कर दिया और एडिट में जाके पेस्ट पे क्लिक कर देते हैं तो ये देखिए यहाँ बीच में आ गया। अगर हम अंडू करते हैं तो कैंसिल हो जाएगा, ये मैंने कैंसिल कर दिया। और इसे हम अगर शुरू में चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक किया हमने और पेस्ट पे क्लिक कर दिया, ये पेस्ट हो गया। अगर आप चाहते हैं कि ये यहाँ भी रहे और इसका एक डुप्लीकेट बन जाए दूसरे जगह, तो आप कट के जगह पे कॉपी फंक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके लिए इसको सिलेक्ट करेंगे, एडिट में जाएंगे, कॉपी पे क्लिक करेंगे। अब देखिए ये यहीं पे बना हुआ है, अभी तक यहाँ से डिलीट नहीं हुआ। जहां आप इसका डुप्लीकेट चाहते हैं वहां जाएं, जैसे हम यहाँ लास्ट में चाहते हैं, फिर एडिट में जाएंगे और पेस्ट क्लिक करेंगे तो ये पेस्ट हो जाएगा। जब भी कोई कंटेंट आप एक बार कॉपी कर लेते हैं तो जितने बार चाहें उतने बार आप पेस्ट कर सकते हैं। पेस्ट करते जाएं करते जाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपकी जरूरत है तो आप जितने चाहें उतनी बार उसे पेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपने एडिट में सीख लिया अंडू, कट, कॉपी, पेस्ट और डिलीट। अब नीचे आते हैं तो मिलता है find, find next, find previous और रिप्लेस। इनका क्या काम है चलिए देख लेते हैं। मान लीजिए ये डॉक्यूमेंट हमने बनाया है, इसे टेक्स्ट फाइल के नाम से जाना जाता है, डॉक्यूमेंट नहीं करते हैं। तो ये जो टेक्स्ट फाइल है इसमें कुछ मुझे सर्च लेना हो तो हम लोग फाइंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम ये देखना चाहते हैं कि यहाँ पे कितनी बार इज लिखा हुआ है, तो हम सबसे शुरू में क्लिक करेंगे, एडिट में जाएंगे, फाइंड पे क्लिक करेंगे और ये जो यहाँ पे देख रहे हैं आप टेक्स्ट बॉक्स, यहाँ पे इज टाइप कर देंगे और इसके बाद फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जहां जहां इज लिखा हुआ होगा वहां वहां ये हमें दिखाएगा। ये देखिए, देख रहे हैं, जितनी बार इज होगा। जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो लिखेगा कैन नॉट फाइंड इज, क्योंकि अब कोई भी इज लिखा हुआ नहीं है, जितना था इसने दिखा दिया। अब अगर आप चाहते हैं कि आप सर्च भी कर सकें और उसके जगह पे कोई दूसरा चीज आप टाइप कर सकें तो आप इसका रिप्लेस कमांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो रिप्लेस पे क्लिक करें, यहाँ पे फाइंड व्हाट भी मिल जाएगा और रिप्लेस विथ भी मिल जाएगा। अब चलिए इसमें इज को सर्च करते हैं और किसी दूसरे टेक्स्ट से इसे रिप्लेस कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने इज को लिखा जहाँ फाइंड व्हाट है, और रिप्लेस विथ में हम जिससे इसे रिप्लेस करना चाहते हैं वो लिख देते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम इसे आर से रिप्लेस करना चाहते हैं तो हमने आर लिख दिया। और यहाँ हमारे पास कुछ ऑप्शन है, जैसे फाइंड नेक्स्ट, इसने सर्च लिया, इसमें मुझे बदलना है नहीं, नहीं बदलना है क्योंकि ये दिस है, सिर्फ इज नहीं है। तो फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, मुझे इसमें बदलना है तो रिप्लेस पे क्लिक कर देंगे, ये बदल जाएगा। अगर रिप्लेस ऑल कर देंगे तो जितने भी इज हैं वो सब एक ही बार में बदल जाएंगे आर से। तो आप सोच समझ के रिप्लेस ऑल का इस्तेमाल कीजिएगा क्योंकि हो सकता है कि गलती हो जाए, इसलिए फाइंड नेक्स्ट इस्तेमाल करते हुए रिप्लेस कर सकते हैं।
नेक्स्ट ऑप्शन में आते हैं तो यहाँ पे मिलता है सेलेक्ट ऑल, जिसके द्वारा जितना कुछ भी लिखा हुआ है वो आप एक क्लिक में सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको कहीं डेट एंड टाइम डालना हो, जैसे मुझे इसके ऊपर में डेट एंड टाइम डालना था, हम भूल गए, तो ऊपर कैसे जाएं, तो यहाँ शुरू में क्लिक करें और एंटर बटन दबा दें तो ऊपर में एक जगह खाली हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं वापस क्लिक कर देता हूँ और इस जगह पे मैं डेट एंड टाइम चाहता हूँ तो एडिट पे जाऊंगा, सिंपल डेट एंड टाइम पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे डेट एंड टाइम जो है वो टाइप हो जाएगा। तो इस वीडियो क्लास में यहीं तक। इस क्लास में आपने Notepad के बारे में डिटेल से सारी चीजें पढ़ी, Notepad क्या है, कैसे ओपन किया जाता है, कैसे उस पर टाइप किया जाता है, उस पर कट कॉपी पेस्ट वगैरह कैसे किया जाता है, फाइल को कैसे सेव करते हैं इत्यादि। आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। बाय, थैंक यू।